तो भाई कैसे AI का यूज़ कर कर हमने अपना Pinterest अकाउंट ग्रो किया है, आज मैं आपको बताऊंगा। Pinterest के ऊपर वर्क करने के लिए सबसे पहले आपको एक नीच सेलेक्ट करना है। अगर आपने खुद से डिसाइड कर रखा है कि आप किस नीच के ऊपर वर्क करोगे तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिसके माध्यम से आप यहाँ पर यह पता लगा सकते हैं कि Pinterest के ऊपर कौन से नीचेस वर्क करती हैं। सिंपली आपके नीच को फाइंड करना है, उसके ऊपर वर्क करना है, Pinterest के ऊपर ग्रो करना है और आपको यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा। तो Pinterest के ऊपर नीच फाइंड करने के लिए सबसे पहले आपको इस टूल के ऊपर आना है जिसका नाम है trends dot pinterest dot com. बहुत ही बेहतरीन टूल है। सिंपली आपको इस टूल के ऊपर आ जाना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद अब आपको बॉटम में आना है। जैसे कि मैं बॉटम के ऊपर आता हूँ, यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको टॉप ईयरली ट्रेंड्स इसको चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इंटरेस्ट का, तो सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको बहुत सारी कैटेगरीज मिल जाएंगी जो Pinterest के ऊपर वर्क कर रही है। सिंपली आप यहाँ से किसी भी एक कैटेगरी के ऊपर वर्क कर सकते हैं जिसके अंदर आपको Pinterest में सफलता मिलेगी। बहुत सारी कैटेगरीज आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी, जैसे कि आपको यहाँ पर एनिमल हुआ, आर्किटेक्चर हुआ, आर्ट हुआ, ब्यूटी हुआ, चिल्ड्रन फैशन हुआ, D I Y D I Y and crafts हुआ, डिज़ाइन हुआ, एजुकेशन हुआ, इलेक्ट्रॉनिक्स हुआ, गार्डनिंग हुआ, हेल्थ हुआ, होम डेकोर हुआ। बहुत सारी कैटेगरीज आपको मिल जाती हैं जो Pinterest के ऊपर अच्छे से वर्क कर रही हैं। सिंपली एक कैटेगरी का आपको चूज़ कर लेना है और उसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर देना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेंगे गार्डनिंग का नीच का, इसी के अनुसार हम अपना कंटेंट क्रिएट करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है, गार्डनिंग इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने गार्डनिंग के अनुसार बहुत सारे कीवर्ड्स आ जाएंगे। ये सारे कीवर्ड्स क्या गार्डनिंग के अनुसार है, तो आपको यहाँ पर एक कीवर्ड को चूज़ कर लेना है जिसके ऊपर वर्क करना चाहते हैं। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर इस कीवर्ड के ऊपर वर्क करूँगा तो कीवर्ड का नाम क्या है, fairy garden ideas. Fairy garden ideas basically gardening के अंदर का एक कीवर्ड है। अगर मैं इसके ऊपर वर्क करूँगा डेफिनेटली मुझे यहाँ पर फ़ायदा मिल सकता है। पर पहले मुझे यहाँ पर यह चेक करना पड़ेगा क्या फेरी गार्डनिंग आइडिया एक लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है। तो इसको चेक करने के लिए हम यहाँ पर इस टूल का यूज़ करेंगे। तो टूल का नाम क्या है, pin clicks dot com. Pin clicks के माध्यम से हम यहाँ पर यह पता लगाएंगे फेरी गार्डन आइडिया के अंदर कितने कीवर्ड्स आते हैं और कीवर्ड्स के अंदर कितनी डिफ़िकल्टी है। अगर मैं इन कीवर्ड्स के ऊपर वर्क करूँगा तो क्या मुझे यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो सिंपली हम यहाँ पर आएंगे, सर्च इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना मेन कीवर्ड टाइप कर देंगे और उसके अनुसार हम यहाँ पर यह चेक करेंगे कितने लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर क्या टाइप कर दूंगा, फेरी गार्डन। जैसे मैं यहाँ पर टाइप करूँगा फेरी गार्डन, इतना ही टाइप करने के बाद मेरे सामने दो कीवर्ड्स आ चुके हैं। तो इसी से आप यहाँ पर यह अंदाज़ा लगा सकते हैं इस कीवर्ड के अंदर कितना कम कंपटीशन है। अगर ज़्यादा कंपटीशन होता तो इसके अनुसार बहुत सारे कीवर्ड्स आ जाते। ओनली यहाँ पर दो कीवर्ड आए हैं, इसका मतलब इसके अंदर बहुत ही कम कंपटीशन। अब मैं यहाँ पर यह चेक करूँगा इन कीवर्ड्स के ऊपर कितना कंपटीशन है। तो आपको यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है, पहला कीवर्ड क्या है, मिनिएचर फेरी गार्डन। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा व्यू ऑन Pinterest का, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर यह चेक करना है इस कीवर्ड के ऊपर कितने अकाउंट बने हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने टाइप डाल दिया है मिनिएचर फेरी गार्डन और आपको यहाँ पर बहुत सारे अकाउंट्स नज़र आ रहे होंगे। ओनली इतने अकाउंट्स इस कीवर्ड के ऊपर बने हैं। तो इसी से आप यहाँ पर आइडिया लगा सकते हैं कितने कम अकाउंट इस कीवर्ड के ऊपर बने हैं। मैं मीन्स इस कीवर्ड के ऊपर अगर मैं वर्क करता हूँ डेफिनेटली मुझे यहाँ पर बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलने वाला है। अब मैं यहाँ पर दूसरे कीवर्ड को चेक करूँगा, D I Y fairy garden. Simply मैं यहाँ पर आऊँगा, व्यू ऑन Pinterest, इसके ऊपर क्लिक कर दूँगा। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं इस कीवर्ड के अकॉर्डिंग कितने अकाउंट्स बने हैं। इस कीवर्ड के अकॉर्डिंग भी यहाँ पर बहुत ही कम अकाउंट बने हैं। जैसे अगर हम इसके ऊपर वर्क करेंगे तो हमें यहाँ पर इस कीवर्ड के ऊपर भी फ़ायदा मिलने वाला है। तो सिंपली मैं यहाँ पर इन कीवर्ड्स के ऊपर ही अपना Pinterest अकाउंट क्रिएट करूँगा। तो सिंपली मैं यहाँ पर आऊँगा, इस कीवर्ड को कॉपी कर लूँगा। अब मैं यहाँ पर यह चेक करूँगा इस कीवर्ड के ऊपर कितना Traffic आता है, क्या इसका ट्रेंड्स डाउन हो रहा है, क्या इसका ट्रेंड्स अप हो रहा है, ये भी मुझे चेक करना है। उसी के बाद ही मैं वर्क करना स्टार्ट करूँगा। तो इसको चेक करने के लिए हम Pinterest के ऊपर आएंगे एंड अब आपको ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सर्च का। सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी टारगेट कंट्री को चूज़ कर लेना है जिसके ऊपर वर्क करना चाहते हो, जहाँ से आप Traffic ड्राइव करना चाहते हो। जैसे कि हम यूनाइटेड स्टेट्स से Traffic ड्राइव करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पर चूज़ कर लिया यूनाइटेड स्टेट्स। उसके बाद हम यहाँ पर आएंगे और इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अगेन मैं टाइप कर देता हूँ, अगेन एंटर, इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसा हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस कीवर्ड की सारी डिटेल आ जाएगी, मीन्स कितना इसका ट्रेंड चल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लास्ट ईयर में ट्रेंड, मतलब लास्ट ईयर से लेकर अब तक का इसका ट्रेंड कैसे चल रहा है, सही चल रहा है, मतलब मीडियम चल रहा है, ना ही घट रहा है ना ही बढ़ रहा है, मतलब एवरेज इसके ऊपर Traffic आ रहा है। अगर मैं इस कीवर्ड के ऊपर वर्क करूँगा जो ऑब्वियसली लो कंपटीशन का है तो डेफिनेटली मुझे भी यहाँ पर Traffic मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इस कीवर्ड को फाइंड कर लिया है और इसके अंदर मैंने Traffic को भी चेक कर लिया है, मीन्स किस तरीके से कीवर्ड यहाँ पर वर्क कर रहा है। अब मुझे यहाँ पर इस कीवर्ड के अंदर भी और कीवर्ड्स फाइंड करने हैं ताकि मेरा कंपटीशन और भी कम हो जाए। तो और भी लो कंपटीशन कीवर्ड को फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर इस टूल का यूज़ करने वाले हैं। तो टूल का नाम क्या है, एच आर एफ कीवर्ड जनरेटर।
ये टूल आपको गूगल के ऊपर मिल जाएगा। सिंपली आपको गूगल के ऊपर जाना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है एच आर एफ कीवर्ड जनरेटर। आपके सामने ये टूल आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना मेन कीवर्ड डाल देना है। यहाँ पर आपको अपनी टारगेट कंट्री सेलेक्ट कर लेना है जहाँ से आप Traffic जनरेट करना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, फाइंड कीवर्ड, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस कीवर्ड के अनुसार और भी ज़्यादा कीवर्ड्स आ जाएंगे जिनके ऊपर और भी कम कंपटीशन होगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मिनिएचर फेरी गार्डन के ऊपर आपको यहाँ पर मीडियम कंपटीशन मिलता है। नेक्स्ट कीवर्ड आपको यहाँ पर क्या मिलता है, मिनिएचर फेरी गार्डन आइडियाज़, इसके ऊपर इजी कंपटीशन है। उसके अलावा भी और भी कीवर्ड्स आपके ऊपर मिल जाते हैं। एक कीवर्ड आपको यहाँ पर और मिल जाता है, नाम क्या है, मिनिएचर फेरी गार्डन प्लांट्स, इसके ऊपर भी आपको इजी कंपटीशन मिल जाता है। मीन्स अगर इस कीवर्ड के ऊपर मैं अपना कंटेंट क्रिएट करता हूँ, डेफिनेटली मुझे यहाँ पर काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। मेरा कंटेंट गूगल पर रैंक करेगा, साथ में मेरा कंटेंट Pinterest के ऊपर भी रैंक करेगा। तो सिंपली मैं यहाँ पर इसी कीवर्ड के ऊपर अपना Pinterest अकाउंट क्रिएट करूँगा और इसी के अनुसार मैं यहाँ पर अपनी पिन्स क्रिएट करूँगा। तो पिन्स क्रिएट करने के लिए सिंपली मैं chatgpt के ऊपर जाऊँगा और इसके माध्यम से मैं यहाँ पर इस कीवर्ड के अनुसार पिन आइडियाज़ फाइंड करूँगा। तो सिंपली आपको chatgpt के ऊपर जाना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ स्टेप से प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर टाइप किया है please write at least ten pin ideas for this keyword, और यहाँ पर मैंने अपना कीवर्ड कॉपी एंड पेस्ट कर दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिखा है remember keyword should be low competitive and they can easily rank on Google. मैंने यहाँ पर गूगल का नाम इसलिए लिया है क्योंकि Pinterest का मैक्सिमम Traffic गूगल से ही आता है। अगर आपको यकीन नहीं है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पर जो मैंने अपना कीवर्ड फाइंड किया था मिनिएचर फेरी गार्डन प्लांट्स, इस कीवर्ड को मैं गूगल के ऊपर सर्च करता हूँ। जैसे हम यहाँ पर इस कीवर्ड को गूगल के ऊपर सर्च करते हैं तो हमारे सामने बहुत सारे रिजल्ट्स आ जाते हैं। अब आपको यहाँ पर देख लेना है, दसवें नंबर पर यहाँ पर Pinterest की वेबसाइट रैंक कर रही है। तो इसी से आपको आइडिया लग गया होगा, अगर आपके पास लो कंपटीशन का कीवर्ड आ जाता है, अगर आप उसके ऊपर अच्छे से वर्क कर देते हैं तो आपका कीवर्ड गूगल के ऊपर रैंक करेगा एंड वहाँ से भी आपको Traffic मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि आपको यहाँ पर लो कंपटीशन कीवर्ड के ऊपर वर्क करना है ताकि आप गूगल के माध्यम से भी Traffic ड्राइव कर पाएँ। इसलिए मैंने यहाँ पर टाइप किया था they can easily rank on Google, ताकि यहाँ पर मुझे ऐसे कीवर्ड्स मिल जाएँ जो गूगल के ऊपर रैंक कर जाएँ। तो इसलिए मुझे यहाँ पर दस आइडियाज़ दे दिए। अब इसी के अनुसार मैं यहाँ पर अपनी पिन क्रिएट करूँगा। तो पहले मुझे यहाँ पर पिन के लिए टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है। तो टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे chatgpt का। तो सिंपली आपको chatgpt के ऊपर जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एक्सप्लोर जीपीटी का, तो आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको डाल देना है पिन title. Only इतना आपको यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर आपकी सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगी एंड यहाँ पर आपको सूटेबल जीपीटी मिल जाएगी, जिसका यूज़ कर कर आप अपने pin title and description create कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर पहला ही ऑप्शन मिल जाता है pin title and description generator GPT का। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपके सामने इसकी सारी डिटेल आ जाती है, जैसे कि यहाँ पर इसकी रेटिंग्स आ जाती है, कैटेगरीज आ जाती है, कितना काम अभी तक इसने किया है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाती है। ओके, सभी रेटिंग्स भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब इसी के माध्यम से हम यहाँ पर अपना टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन क्रिएट करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है, स्टार्ट चैट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर create title and description write in English इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये अपनी कुछ शर्त बताएगा जिनको आपको पूरा करना है और आपका टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन क्रिएट हो जाएगा। जैसा पहला इसने यहाँ पर क्या किया है, इसने यहाँ पर लिखा है sure I will create Pinterest pin title and description for you but first I need a little bit more information. तो पहला इसने यहाँ पर क्या लिखा है, can you please tell me more about the pin, क्या आप मुझे पिन के बारे में बता सकते हो। तो मैं सिंपली यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं पिन के टाइटल कॉपी कर लूँगा जिसके अनुसार मुझे टाइटल क्रिएट करना है एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन एंटर इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर मैंने इसको बता दिया है कि इसी के अनुसार मैं अपना टाइटल, टाइटल व डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर इसने मुझे बोला है tell me more about the pin in this guide a product और क्रिएटिव आइडिया और द स्पेसिफिक फीचर और benefit of for creating D I miniature. मतलब इसने बोला है कि मुझे यहाँ पर और भी इसके बारे में बताना होगा, साथ में मुझे यहाँ पर इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स भी डालने होंगे। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा please make attractive title and description for, again इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन एंटर इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। ओके, जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसने मुझे टाइटल्स बनाकर दे दिए हैं। ओके, इस प्रकार को आपको यहाँ पर टाइटल्स बना लेना है। तो इसने मुझे यहाँ पर 20 टाइटल आइडियाज़ दे दिए हैं जिसका आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। तो इसने यहाँ पर साफ लिखा है कि आपको यहाँ पर 20 पिंटरेस्ट टाइटल आइडियाज़ मिल गए हैं और 3 डिस्क्रिप्शन मिल चुके हैं इस कीवर्ड के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मुझे 20 टाइटल मिल गए हैं जिनको मैं यूज़ कर सकता हूँ। उसके अलावा मुझे यहाँ पर 3 डिस्क्रिप्शन दे दिए हैं जिनका मैं यूज़ कर सकता हूँ। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर सभी पिन्स के लिए, मीन सभी आइडियाज़ के लिए अपने टाइटल व डिस्क्रिप्शन क्रिएट कर लेना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना टाइटल व डिस्क्रिप्शन भी क्रिएट कर लिया। अब नेक्स्ट स्टेप में मैं अपनी पिन के लिए इमेज क्रिएट करूँगा। तो इमेज क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर इस टूल का यूज़ करेंगे जिसका नाम है ideogram dot com. Ideogram dot A I basically एक टूल है जिसके माध्यम से आप अपने पिंटरेस्ट के लिए इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं और इमेजेस भी आप यहाँ पर हाई क्वालिटी क्रिएट कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप कर देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है a hyper realistic image of enhancing miniature fairy garden. यहाँ पर मेरा मेन कीवर्ड है इसके अनुसार मैं यहाँ पर अपनी इमेज बनवाना चाहता हूँ। उसके अलावा मैंने यहाँ पर क्या किया है, मैंने यहाँ पर जो मेरा डिस्क्रिप्शन था उसी को मैंने यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर मैजिक प्रॉम्प्ट को अप्लाई कर दिया है। एस्पेक्ट रेशो मैंने यहाँ पर नाइन बाई सिक्सटीन इसको चूज़ कर लिया है। विजिबिलिटी मैंने यहाँ पर पब्लिक चूज़ कर लिया है। देन जनरेट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उससे पहले आपको यहाँ पर सिनेमेटिक इसको चूज़ कर लेना है। देन जनरेट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तीस सेकंड का प्रोसेस आपका यहाँ पर कंप्लीट होगा और आपकी इमेज यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। तीस सेकंड आपको वेट करना है और आपको यहाँ पर हाइपर रियलिस्टिक इमेज मिल जाएगी, जिसको आप Pinterest के अंदर इमेज के तौर पर यूज कर सकते हैं। तो इसी का यूज़ कर कर आपको यहाँ पर अपनी इमेज क्रिएट कर लेना है, ठीक है। सेम इसी प्रकार से आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने दूसरा जो आइडिया उसको कॉपी कर लेना है। अगेन आपको यहाँ पर जाना है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट डालना है। आपके यहाँ पर टाइटल बन जाएंगे, डिस्क्रिप्शन बन जाएंगे और इसके माध्यम से आप अपनी इमेज बना लेना, जिसको आप अपने Pinterest के अंदर यूज कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी बेहतरीन इमेज इसने मुझे बना कर दी। अब आपको यहाँ से एक इमेज को चूज़ कर लेना है, जैसे कि मान लो मैं इस इमेज को चूज़ कर लेता हूँ, यहाँ पर आता हूँ, डाउनलोड इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं अपनी इमेज को डाउनलोड कर लूँगा, जिसको मैं Pinterest के अंदर यूज़ करूँगा। नेक्स्ट स्टेप में आपको Pinterest के ऊपर आना है और Pinterest के ऊपर अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आपको बिजनेस अकाउंट क्रिएट करना नहीं आता है तो सिंपली आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना है, Pinterest की प्लेलिस्ट को देख लेना है, वहाँ पर आपको पता लग जाएगा कैसे आपको बिजनेस अकाउंट क्रिएट करना है। सिंपली उसको देखकर आपको अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप Pinterest के ऊपर अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको Pinterest के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल सेटअप कर लेना है। तो प्रोफाइल सेटअप करने का पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है कवर फोटो का, जिसको आप कैनवा के माध्यम से क्रिएट कर सकते हैं। कैनवा के माध्यम से आपको अपनी कवर फोटो क्रिएट करना है, नहीं तो जो टूल मैंने आपको बताया था उसके माध्यम से आप अपनी कवर फोटो बना सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अपनी कवर फोटो को लगा दे। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, एडिट प्रोफाइल इसके ऊपर क्लिक करना है। हमने अपना मेन कीवर्ड फाइंड किया था जिसके अनुसार हम अपना अकाउंट सेटअप करना चाह रहे थे, जो कि मैंने आपको पहले बताया है, उसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। अब आपको अपने कीवर्ड के अनुसार डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है, जिसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको गूगल साइट्स के माध्यम से लैंडिंग पेज क्रिएट करना है। और लैंडिंग पेज कैसे बनाते हैं ऑलरेडी मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियो के अंदर बता चुका हूँ। सिंपली आप हमारी प्रीवियस Pinterest की वीडियो देख सकते हैं और उसके माध्यम से लैंडिंग पेज क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी लैंडिंग पेज बनवाना है, सिंपली आपको कमेंट में बता देना है, मैं आपके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको लैंडिंग पेज क्रिएट करना है। जैसे ही आप लैंडिंग पेज क्रिएट कर लें, उसको आपको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देना है और लैंडिंग पेज के अंदर ही आपको अपने एफर्ट लिंक्स में जिस भी प्रोडक्ट को आप प्रमोट करना चाहते हैं उसको आपको लैंडिंग पेज के अंदर ही रखना है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल सेटअप कर लेना है, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपकी प्रोफाइल यहाँ पर बिल्ड हो जाएगी।
जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल को बिल्ड कर लें, उसके बाद आपको अपनी प्रोफाइल के अंदर मीन्स आपको अपने अकाउंट के अंदर पिन्स को अपलोड करना है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है कैसे आपको अपना पिन टाइटल क्रिएट करना है, डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है, इमेजेस कैसे क्रिएट करना है, सारा प्रोसेस मैं आपको बता दिया है। सेम उसी का यूज़ कर कर आपको अपने 10 आइडियाज़ के लिए पिन, टाइटल व डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है। जितने भी आप पिन अपलोड करना चाहते हैं, सेम chatgpt के माध्यम से उतने पिन आइडियाज़ को फाइंड कर लेना है। Then chatgpt के माध्यम से उतने टाइटल व डिस्क्रिप्शन फाइंड कर लेना है। आइडियोग्राम के माध्यम से उतनी इमेजेस क्रिएट कर लेना है और Pinterest के ऊपर अपलोड करना स्टार्ट कर देना है। और लैंडिंग पेजेस को आपको Pinterest के ऊपर प्रमोट करना स्टार्ट कर देना है। अब कैसे आपको यहाँ पर अपनी पिन क्रिएट करना है उसकी जानकारी मैं आपको देता हूँ। तो पिन क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्रिएट पिन का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा चूज़ ए फाइल का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको अपनी इमेज को अपलोड कर देना है, जो कि मैंने यहाँ पर अपलोड कर दी है। कितनी अट्रैक्टिव इमेज आपको दिखाई दे रही है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर अपनी इमेज को अपलोड कर देना है। सेम आइडियोग्राम से ऐसी अट्रैक्टिव इमेज बना रहा है और उसको आपको यहाँ पर अपलोड करना स्टार्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना टाइटल डाल देना है। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर अपना टाइटल क्रिएट किया था, बताया था ना मैंने आपको कि टाइटल कैसे क्रिएट करना है। तो यहाँ से मैं पहला टाइटल ही कॉपी कर लेता हूँ। 20 आइडियाज़ आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, किसी भी एक टाइटल को आप चूज़ कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूँगा आपको यहाँ पर टाइटल को बदल बदल कर यूज करना। जैसे मान लो मैंने पहले यहाँ पर ये टाइटल डाला है, अगर यहाँ पर ये वर्क नहीं करता है, नेक्स्ट डे मैं यहाँ पर दूसरा टाइटल डाल दूंगा। अगर वो भी वर्क नहीं करता तीस दिन मैं यहाँ पर तीसरा टाइटल डाल दूंगा। मीन्स इसी प्रकार से आपको यहाँ पर डे बाय डे टाइटल को चेंज करना है और जो भी टाइटल आपको यहाँ पर वर्क करके दे रहा है उसी से आपको कंटिन्यू करना है। इससे आपको यहाँ पर ये भी आइडिया लग जाएगा किस टाइप के टाइटल Pinterest के ऊपर वर्क करते हैं। सेम केस आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के अंदर भी अप्लाई करना है, डिस्क्रिप्शन को भी आपको चेंज करता रहना है। इसी से भी आपको आइडिया लग जाएगा किस टाइप के डिस्क्रिप्शन Pinterest के ऊपर वर्क करते हैं। अब मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ से मैं पहले डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लूँगा, ठीक है, एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। इसके अंदर आपको अपने लैंडिंग पेज का लिंक कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। मैंने ऑलरेडी आपको बताया, लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कैसे आपको अपना लैंडिंग पेज क्रिएट कर लेना है। सिंपली आप मेरी प्लेलिस्ट को देख लेना और इसके माध्यम से लैंडिंग पेज बनाना स्टार्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना बोर्ड क्रिएट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने काफ़ी बोर्ड क्रिएट कर रखे हैं। क्रिएट बोर्ड इसके ऊपर क्लिक कर कर आप यहाँ पर अपना बोर्ड बना सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, मेरा क्या था, मेन टॉपिक क्या था, ये रहा, मेन टॉपिक था मेरा, एक सेकेंड यहाँ पर था, ये रहा। इसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर बोर्ड बनाऊंगा तो इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, देन क्रिएट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा।
इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना बोर्ड बना लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ पर मैं कीवर्ड डाल दूँगा, जैसे कि मैं यहाँ पर गार्डनिंग आइडियाज़, इस प्रकार से यहाँ पर मैं गार्डनिंग के रिलेटेड ही कीवर्ड्स को फाइंड करूँगा, ठीक है, जिसको आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। फाइनली आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश, इसके ऊपर क्लिक कर देना। इसी तरीके से आपको यहाँ पर डेली बेसिस के 3 से लेकर 4 पिन्स को अपलोड करना है। अगर आप इस प्रोसेस को कंटिन्यू अप्लाई करेंगे, मीन्स आप डेली बेसिस के 3 से लेकर 4 पिन्स को अपलोड करेंगे तो महीने भर में आपको यहाँ पर Traffic मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, कीवर्ड हमारा बहुत ही कम कॉम्पिटिशन का है, मीन्स आपको यहाँ पर बहुत ही कम कॉम्पिटिशन मिलेगा, मीन्स आपको यहाँ पर Traffic मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाएंगे। अगर आप इस स्ट्रैटेजी को एक महीने भी अप्लाई करते हैं, डेफिनेटली आप अपने Pinterest अकाउंट के ऊपर 20 से लेकर 25 हज़ार का महीने का Traffic ला सकते हैं। अगर इतना भी Traffic आपके पिन्स के ऊपर आता है और उसका 10% भी कन्वर्ट हो जाता है, सपोज करो आपके Pinterest अकाउंट के ऊपर मंथली 25,000 का Traffic आ रहा है और 10% बंदे आपके पिन के ऊपर क्लिक कर रहे हैं, मीन्स आपके लैंडिंग पेजेस के ऊपर जा रहे हैं, मीन्स 250 बंदे आपके लैंडिंग पेजेस के ऊपर जा रहे हैं और 250 से मान लो करीब 10 से 20 बंदे आपके सेल्स पेज के ऊपर जा रहे हैं और 2 से 3 बंदे आपके कन्वर्ट हो रहे हैं, तो इसी से आप आइडिया लगा सकते हैं कि आप महीने की 2 से लेकर 3 सेल्स को निकलवा सकते हैं। अगर आप इस प्रोसेस को और भी एक्सट्रीम लेवल के ऊपर करेंगे तो आप यहाँ पर महीने की 4 से लेकर 5 सेल्स को भी निकलवा सकते हैं। ओनली आपको इस प्रोसेस को अगेन एंड अगेन अप्लाई करना है, रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे। जितनी मेहनत आप यहाँ पर करेंगे रिजल्ट्स उतने ही आपको यहाँ पर मिलेंगे। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसके यूज़ करना है, कैसे कीवर्ड सर्च करना है, कैसे लो कंपटीशन कीवर्ड फाइंड करना है। मेन इस टॉपिक, मेन इस टॉपिक का पर्पस था लो कंपटीशन कीवर्ड को फाइंड करना, ताकि आपकी Pinterest प्रोफाइल रैंक कर पाए, जो कि मैंने आपको बता दिया। इसी तरीके से आपको वर्क करना है, Pinterest अकाउंट को ग्रो करना है और काफ़ी अच्छा खासा Traffic ड्राइव कर लेना। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वह भी आपको समझ में होगा। अगर आपको आज का मेथड अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें एंड कम से कम इस वीडियो के ऊपर 200 लाइक्स लेके, ताकि इसी टाइप का और भी कंटेंट मैं आपसे शेयर कर पाऊँ।